तो Windows 11 आपके सिस्टम में चलेगा कि नहीं, Windows 11 कैसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, Windows 11 कब आएगा, Windows 11 Free है कि नहीं, Windows 11 में क्या-क्या दिक्कतें आपको आ रही है, क्या वहाँ पे सॉफ्टवेयर चलेगा कि नहीं, इतने सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने मुझे पूछ डाले, तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो ही बना दिया जाए। तो ये रहा वीडियो, यहाँ पे आपको पता चलेगा लीगली आप कैसे जो है Windows 10 से 11 अपग्रेड कर सकते हो, कोई भी आप लोगों को अलग से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं। क्या क्या दिक्कतें आ रही है रिगार्डिंग टीपीएम वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, साथ साथ क्या क्या सपोर्टेड डिवाइसेस है और किन डिवाइसेस में सपोर्ट नहीं करेगा ये भी बताऊंगा। तो लास्ट तक देखो। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। तो मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Updates। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो बाद में आप जो है लाइक बटन जरूर प्रेस करना, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन आपको मिल जाएगा, वहां पे उसको दबा देना, क्योंकि ऐसी कंटेंट आप लोग को जो मुझे देनी है, तो अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मिलेगा कहां से, है कि नहीं, तो सब्सक्राइब कर देना। तो देखो यार, यहाँ पर Windows 11 की बहुत सारी कहानी है। जैसे कि Windows 11 की मैंने पहले ही आप लोगों को लीक टायर्स की वीडियोस डाल दी थी, उसके बाद फीचर्स का भी वीडियो डाला, लाइव स्ट्रीमिंग भी किया। तो क्वेश्चंस बहुत सारी आपकी होगी जो आप शायद से जानना चाहोगे, तो वो सारे क्वेश्चंस का आंसर इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। तो फर्स्ट चीज देखो यार, यहाँ पे कैसे हम लोग Windows 10 को Windows 11 में लीगली डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखो यार, Windows 11 की कुछ Requirements है जो आपको फुलफिल करना होगा, तभी जाके Windows 11 आप लोग एंजॉय कर पाओगे। तो नंबर वन चीज जो है प्रोसेसर। प्रोसेसर देखो यार डुअल कोर या फिर उससे ज्यादा होना चाहिए, और वन गीगाहर्ट्ज से आप लोग को ज्यादा स्पीड वाली प्रोसेसर होनी मैंडेटरी है। नंबर टू जो है रैम। रैम की बात करें तो मिनिमम फोर जीबी का रिक्वायरमेंट यहां पर दिया गया है। साथ ही साथ जो है नंबर थ्री रिक्वायरमेंट जो है यहाँ पे स्टोरेज में आप लोग को सिक्सटी फोर जीबी का स्टोरेज चाहिए होगा। नेक्स्ट यहाँ पे ग्राफिक्स की बात करें तो डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व कंपैटिबल होनी जरूरी है। उसके बाद सिस्टम आर्किटेक्चर की बात करें तो 64 बिट का सिस्टम आर्किटेक्चर सपोर्ट करता है Windows 11। साथ ही साथ यहां पे सिक्योरिटी चिप की बात कर रहे हैं तो यहां पे TPM 2.0 की सपोर्ट होनी मैंडेटरी है। साथ ही साथ जो है यहां पर आपकी जो फर्मवेयर है वो यूईएफआई सपोर्ट होनी होगी, और साथ ही साथ जो सिक्योर बूट फंक्शन है वो एनाबल्ड होना होगा, तब जाके Windows 11 आप लोग एंजॉय कर पाओगे। तो यहाँ पे कैसे हम लोग चेक करेंगे, हम लोग चेक जब करते हैं, यहाँ पे एक ऐप उन लोगों ने दिया है पीसी हेल्थ ऐप, उससे हम लोग चेक करते हैं। तो यहाँ पे शायद से आपके विंडोज में आ गया होगा कि आप Windows 11 को एंजॉय कर सकते हैं, बट यहाँ पे ज्यादातर लोगों को आ रहा है कि यहाँ पे Windows 11 आप लोग एंजॉय नहीं कर सकते। यहाँ पे एक फ्री टूल मैं सजेस्ट करूंगा आप लोग को, why not win 11, जिसकी मदद से आप लोग यहाँ पे आपकी एरर्स को देख पाओगे। फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, छोटा मोटा टूल है जिसकी मदद से आप लोग ये सारी एरर्स को वो डिटेक्ट कर देगा कि किसके कारण जो है यहाँ पे Windows 11 का एरर आपको आ रहा है। वो चीज आप सेट करोगे तो वहां से Fix हो सकता है। तो ये करने के लिए डाउनलोड करो यार, जहां पे लिंक मैंने दिया है इस तरीके से, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। तो ये जब आप डाउनलोड करोगे तो यहाँ पे एरर वगैरह दिखाएगा कि ये वायरस वगैरह है, तो इसको जो है आप लोग को स्किप करना है, डायरेक्टली इसको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद डायरेक्टली रिजल्ट दिखा देगा कि आपका यहाँ पे क्या दिक्कत है, आपकी आर्किटेक्चर कैसी है, बूट मेथड कैसी है, सीपीयू कंपैटिबिलिटी है कि नहीं, डायरेक्ट एक्स है कि नहीं, डिस्क पार्टीशन एनाबल्ड है कि नहीं, सिक्योर बूट एनाबल्ड है कि नहीं। तो सारी चीजें इस सॉफ्टवेयर की मदद से आप लोग देख पाओगे।
बहुत ही ईजी है और ट्रांसपेरेंट है, जिसको आप लोग यूज एक बार जरूर करके देखना। छोटा सा एप्लीकेशन है जो शायद से बहुत लोगों को पता नहीं था, तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया, तो जरूर से जरूर चेकआउट करना। अभी बात करते हैं अगर टीपीएम का आपको एरर आ रहा है वो कैसे आप लोग ठीक कर सकते हो। देखो यहाँ पर मेरे पास जो पीसी है यहाँ पे एसरॉक का बी फोर फिफ्टी मदरबोर्ड है, जिसके अंदर टीपीएम का हेडर है लेकिन टीपीएम एनाबल नहीं है। अगर आप पीसी यूजर हो तो यहाँ पे आप लोग को एक एडिशनल टीपीएम का चिप खरीदना होगा फ्रॉम अमेजॉन, जो कि आप लोग डायरेक्टली उस टीपीएम हेडर के अंदर डाल सकते हो और उसके बाद वो चीज एनाबल हो जाएगा। इसी के कारण बहुत लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है। इन केस ऑफ लैपटॉप, ज्यादातर लैपटॉप जो 8 जनरेशन सीपीयू के साथ आते हैं, जैसे कि इंटेल की बात करते हैं जो 2018 में रिलीज हुआ था, वहां पे आप लोग को जो है टीपीएम का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो उन लैपटॉप के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं। इंटेल का बहुत सारा लाइनअप होता है, I three, I five, I nine या फिर आई सेवन। तो यहाँ पर जो है ना इन सारे लैपटॉप को एक चीज आप लोग मेक श्योर करना कि वो मिनिमम 8 जनरेशन की और 2018 में रिलीज हुआ हो या फिर 2018 के बाद, बट उससे पहले का कोई भी प्रोसेसर है तो Windows 11 वहां पे सपोर्ट नहीं करने वाला। और एएमडी प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे एथलॉन सीरीज, राइजन सीरीज, जो कि यहाँ पे जेन प्लस आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड प्रोसेसर है और 2018 के बाद जो है लॉन्च हुआ है या फिर 2018 में लॉन्च हुआ है, वो सारी जो प्रोसेसर यहाँ पे Windows 11 कंपैटिबल होने वाला है। बट यहाँ पे कंपैटिबिलिटी लिस्ट की बात करें तो मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को 3 लिंक्स दे दिया है, वहां से आप जाके चेकआउट कर सकते हो कि कौन से प्रोसेसर यहाँ पे सपोर्ट करेगा Windows 11 को। सारे लिस्ट है, इंटेल की है, एएमडी की है और क्वालकॉम के प्रोसेसर के साथ जितने भी मशीन्स आई है जो Windows 11 को सपोर्ट करेगा वो सारी लिस्ट वहां पे दिया गया है, जो कि माइक्रोसॉफ्ट का खुद का है, वहां पे एक बार जरूर से झांकना। तो यहाँ पे लैपटॉप में अगर टीपीएम को एनेबल करना है वो कैसे करना है, तो यहाँ पे कुछ चीजें आप लोग बायोस के अंदर सेट कर सकते हो। आपको यहाँ पे बूट मेनू के अंदर जाना है। देखो यार यहाँ पे बूट मेनू की कीज अलग अलग होती है, किसी का F8 होता है, किसी का F12 होता है, एस्केप से आता है। तो देख लेना इंटरनेट के अंदर कि आपका मैन्युफैक्चरर कौन है, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग को जो है कीज प्रेस करना है जब आप लोग रीस्टार्ट करोगे या फिर शटडाउन से टर्न ऑन करोगे तो वहां पे प्रेस करते रहना, आपका बूट मेनू आपके पास आ जाएगा। फर्स्ट चीज यहाँ पे आपको देखनी है कि यहाँ पे टीपीएम नाम का कहीं पे कुछ है कि नहीं। अगर है तो यहाँ पे आप लोग को मिलेगा टीपीएम या फिर ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म टेक्नोलॉजी, जिसको यहाँ पे पीटीटी भी कहा जाता है, जो कि है प्लेटफॉर्म ट्रस्टेड टेक्नोलॉजी, जो कि इंटेल बेस्ड मशीन्स के अंदर आप लोग को देखने को ज्यादातर मिलता है। एएमडी की बात करें तो यहाँ पे एएमडी के अंदर आप लोग को एफटीपीएम देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग को बायोस मेनू के अंदर देखने को मिलेगा। अगर आप लोग यहाँ पे एडवांस सेटिंग्स के अंदर जाते हो तो यहाँ पर मेक श्योर करना कि यहाँ पे टीपीएम स्टेट जो होता है या फिर टीपीएम डिवाइस जो होता है वो एनाबल्ड हो, तो ये चीज आप लोगों को चेक कर लेनी है। तो ये चीज आपने एनाबल कर दी। उसके बाद नेक्स्ट आपको देखना है कि यहाँ पे सिक्योर बूट कहाँ पे देखने को मिलेगा। आपके मेनू के अंदर जाओ, यहाँ पे सिक्योरिटी ऑप्शन के अंदर आप लोग को यहाँ पे सिक्योर बूट ज्यादातर देखने को मिलता है, उसके अंदर जाओ और उसको जाके एनाबल आप लोग को कर लेनी है। और यहाँ पे अगर सिक्योर बूट काम नहीं कर रहा तो मेक श्योर करना कि एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड एक आपने एनाबल करके रखा है, और उसके बाद फिर से ये स्टेप ट्राई करो और उसके बाद सिक्योर बूट को आप लोग एनाबल इजीली कर सकते हो। मेक श्योर करना पासवर्ड भूल मत जाना, भूल जाओगे तो आप टर्न ऑन ही नहीं कर पाओगे आपके मशीन को, तो ये चीज ध्यान रखना। बहुत लोगों ने यहाँ पे कहा है कि यहाँ पे वर्चुअलाइजेशन का जो ऑप्शन है ये अगर आप लोग ऑन करते हो तो Windows 11 का प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है। बायोस या फिर यूएफआई के अंदर ये चीज अगर करते हो तो आपकी जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पे बायोस के अंदर आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल सकती है। पहला जो है यहाँ पे इंटेल वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी, उसके बाद वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी या फिर और इंटेल की इंटेल VTX, उसके बाद AMD V, उसके बाद SVM mode, ऐसी अगर कुछ चीज़ें आप लोगों को देखिए उसको आप लोग को एनाबल कर लेना है। और उसके बाद सब कुछ आप जब भी एनाबल करते हो उसके बाद F10 press करो, सेव करो और उसके बाद रीस्टार्ट करके फिर से एप्लीकेशन में चेक करके देखो, इस बार शायद से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। आपने सब कुछ कर लिया और यहाँ पे आपका एरर आ रहा है तो यहाँ पे शायद से उस एप्लीकेशन के अंदर कोई बग हो सकता है, तो ये चीजें आप लोग देख लेना। और जो मैंने सॉफ्टवेयर आपको बताया था उसको इंस्टॉल करके भी चेकआउट आप कर सकते हो, वो आपके लिए फायदेमंद होगा। अभी जो है Windows 11 को हम लोग इंस्टॉल कैसे करें लीगली, वो भी आपको कोई भी इलीगल काम नहीं करना है। यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल चीजें आपको माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट में लॉग इन कर लेना है या फिर आपका जो है रजिस्टर्ड या फिर एक्टिवेटेड विंडोज होना चाहिए, जिसकी मदद से आप लोगों को करना होगा क्या, यहाँ पे जाके विंडोज इनसाइडर प्रोग्राम के अंदर क्लिक करो, करने के बाद अकाउंट को सिलेक्ट करो, वहां पे जो जो सेटअप करने के लिए कर लो। इनसाइडर प्रोग्राम को ज्वाइन करोगे तो यहाँ पे डेवलपर का ऑप्शन चूज करना, उसकी मदद से होगा क्या, यहाँ पे आप लोग को जो है बहुत जल्दी अपडेट मिलेगा। कुछ भी नया चीज आता है तो यहाँ पे आप जो उसको पहले टेस्ट कर पाओगे Windows 11 की। बट यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है जो मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा। यहाँ पे देखो ये जो है ना बहुत स्टेबल बिल्ड नहीं होगा, यहाँ पे ग्लिचेस आपको दिखाई देगी, एरर आपको दिखाई देगी जो कि डेवलपर्स लोग यूज करते हैं और उसको Fix करते जाते हैं। तो ये सारी दिक्कतें आपको आ सकती है इन डेवलपर्स प्रीव्यू या फिर insider preview या फिर बीटा टेस्टिंग में। तो बीटा जितना भी वर्जन आता है यहाँ पे कुछ ना कुछ दिक्कत तो आपको मिलना ही है। नेक्स्ट आप पूछोगे कि यहाँ पे मुझे ऐसा कोई वर्जन नहीं चाहिए, तो यहाँ पे आपके पास जो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि wait for a stable version, और यहाँ पे आईएसओ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। विंडोज की ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर आईएसओ मिलेगी। तो अगर कुछ टाइम अगर आप लोग वेट कर सकते हो तो आपके लिए अच्छा है, यहाँ आपको स्टेबल वर्जन देखने को मिलेगा। बट अगर आप लोग बहुत ज्यादा क्रेज हो कि Windows 11 अभी चाहिए, then developer option is the one for you. जैसे कि मैंने यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन ऑन करके रखा है, तो बहुत सारी चीजें चेंज हो रही है धीरे धीरे, जैसे कि अभी आइकन्स चेंज हुआ है, कुछ कुछ सिस्टम सेटिंग्स चेंज हुआ है, बट धीरे धीरे सब कुछ जो है यहाँ पे चेंज होगा, टास्क बार चेंज होगा, उसके बाद सेटिंग्स का मेनू चेंज होगा, धीरे धीरे सारे अपडेट्स हमें मिल जाएंगे एक दो महीने के अंदर। नेक्स्ट वीक से शायद से आप लोग को Windows 11 का बीटा वर्जन देखने को मिल जाए। तो अगर आप लोग अभी एनाबल करना चाहते हो तो इनसाइडर प्रोग्राम ज्वाइन कर दो, उससे बेटर ऑप्शन आपके पास नहीं है। तो I hope आपका डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया कि यहाँ पे कंफ्यूजन क्यों हो रहा था, सपोर्ट होगा कि नहीं। तो बहुत लोग मुझे पूछते थे कि ये बिल्कुल फ्री है कि नहीं, बिल्कुल ही फ्री अपग्रेड है फ्रॉम 10 टू 11, आप लोग आसानी से कर पाओगे, आप लोगों को कोई भी यहाँ पे एडिशनल इंस्टॉलेशन करने की जरूरत नहीं, ओवर the air ही आप लोग कर पाओगे। तो आप लोग को OTA update देखने को मिल जाएगा जो कि आप लोग डायरेक्टली इंटरनेट कनेक्शन से इंस्टॉल कर सकते हो। दूसरी क्वेश्चन थी कि यहाँ पे फाइल्स वगैरह रहेगी, फाइल्स वगैरह रहेगी, बट मेक श्योर करना कि सी ड्राइव ज़्यादातर आप लोग खाली ही रखें, अलग ड्राइव पे रखना फॉर बैकअप पर्पस मैं कह रहा हूँ आप लोग को। तो यहाँ पे आप लोग को जो एक बैकअप कर लेनी है, तो सी ड्राइव जाए तो जाए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा, आपकी फाइल्स जो है बिल्कुल सेफ रहेगी। तो ये सेफ साइड के लिए आप लोग कर सकते हो। उसके बाद ये जो ऑफिशियली कब लॉन्च होगा आईएसओ, देखो यार ये कहा जा रहा है कि दिसंबर या फिर जनवरी के बीच में आप लोग को जो एक आईएसओ फाइल दिखाई देगा, या फिर उससे पहले भी दिखाई दे सकता है insider preview वगैरह, जो कि आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो वाया आईएसओ। अगर इंटरनेट की आपकी थोड़ी तंगी है या फिर आप इंटरनेट से डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो let the ISO फर्स्ट रिलीज और उसके बाद डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कर सकते हो। अभी भी आप लोग को यहाँ पे जो लीक्ड वर्जन है वो इंस्टॉल कर सकते हो, बट प्रीफरेबल नहीं है क्योंकि अभी ऑफिशियली आप लोग को ओवर द एयर देखने को मिल ही रहा है, वहां से जो आप लोग डायरेक्टली डाउनलोड करके एंजॉय कर सकोगे। तो ये सारी चीजें थी Windows 11 के बारे में जो शायद से मैंने कवर की, आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा। अगर नहीं हुआ है आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, उसका रिप्लाई जरूर आप लोग को मिल जाएगा। और यहाँ पे मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए पुराने वीडियोस को जाकर चेकआउट करना। Till then have a wonderful day ahead, stay alert, stay safe and bye.